नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं मृदुला। तेजस्वी यादव शादी के बाद अपनी दुल्हनिया को लेकर यानी राजश्री को लेकर वो पटना पहुंचे थे। शादी के बाद अभी तक तेजस्वी यादव पटना में ही रह रहे थे, लेकिन आज गुरुवार के दिन तेजस्वी यादव पटना से Delhi के लिए रवाना हो गए हैं। आपको बता दें कि सूत्रों के अनुसार Delhi में स्वास्थ्य लाभ कर रहे पिता लालू प्रसाद यादव के बुलाने पर वो पटना से रवाना हुए हैं। पटना एयरपोर्ट पर तेजस्वी ने बताया कि दो तीन दिनों में हम लोग वापस आ जाएंगे। Delhi में लालू प्रसाद यादव से मुलाकात के बाद तेजस्वी यादव ने मीडिया मीडिया से बात करते हुए नीतीश सरकार पर जमकर निशाना साधा है। तेजस्वी ने बिहार को विशेष राज्य का दर्जे को लेकर कहा है कि पहले भी राबड़ी देवी की मांग के बाद इन लोगों ने विशेष राज्य का दर्जा का सवाल उठाया था। इस चीज को लेकर हम लोग ने Delhi तक रैली भी की थी। साथ ही उन्होंने जातीय जनगणना को लेकर भी बात की है। क्या कुछ कह रहे हैं तेजस्वी यादव, आप खुद सुनिए।
नहीं, हम लोगों के सांसद मनोज झा जी ने बाकायदा पार्लियामेंट में, राज्यसभा में इस बात को उठाया। और ये बात तो जो लोग आज सरकार में हैं, पहले भी राबड़ी देवी जी की मांग के बाद जो है इस चीज़ को उन लोगों ने भी उठाया था, Delhi तक भी रैलियां हुई थी इस चीज़ को लेके। और जब हम लोगों की सरकार थी, आप याद कीजिएगा, चालीस में से बाईस एम पी जीते थे यू पी ए वन के टाइम में। तब बाईस एम पी और लालू जी के नेतृत्व में बिहार को एक लाख चौवालीस हजार करोड़ का पैकेज दिया। आज चालीस में से उनचालीस एन डी ए के सांसद हैं। क्या मिला बिहार को? मंत्री हों, राज्य मंत्री हों, ऊपर से लेके नीचे तक इनकी सरकार है। और सोलह साल से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी, फिर भी बिहार गरीब है, पिछड़ा है, जैसा कि नीति आयोग की रिपोर्ट में, और रिपोर्ट देने वाला भी इन्हीं की सरकार का, जिसके चेयरमैन आप प्रधानमंत्री जी को समझ लीजिए। तो आप समझिए, तो अगर पिछड़ा है, गरीब है, बेरोजगारी, शिक्षा चौपट, चिकित्सा चौपट, अगर सब कुछ है, पलायन हो रहा है, लगभग चार करोड़ से भी ज़्यादा लोग बिहार के लोग जो हैं बाहर रोजी रोटी के लिए जाते हैं, पढ़ाई के लिए लोग बाहर जाते हैं, इलाज के लिए बाहर जाते हैं, तो इसका दोषी कौन है? और मुख्यमंत्री खुद कह रहे हैं सोलह साल राज करने के बाद कि बिहार पिछड़ा, हमको मदद चाहिए। अरे आप मदद मांग किससे रहे हैं? आप तो पार्टनर हैं, आप तो सरकार के पार्ट हैं। और आप कहते हैं डबल इंजन, तो डबल इंजन लगेगा कैसे? दिखना तो चाहिए ना कि डबल इंजन है।
नहीं, जब बी जे पी साथ नहीं दे तो क्या लगता है मुख्यमंत्री जी को बाहर आना चाहिए, एक बड़ा फैसला लेना चाहिए?
इस पर कोई कोई मुख्यमंत्री, अरे मुख्यमंत्री जी को बिहार के लोगों से लेना देना है ही नहीं ना, ना जाति जनगणना से लेना देना है, ना बिहार के स्पेशल पैकेज से लेना देना है, ना गरीबी दूर करने में, ना पलायन रोकने में, ना कारखाना लगाने में, ना रोजगार देने में, ना किसानों की समस्याओं को हल करने में।
उन्होंने तो साफ मना कर दिया कि नहीं होगा।
उनका केवल एक ही मकसद है, कि कुर्सी उनकी बची रहे, किसी गाली भी अपमान भी हर तरीके से सह ले, लेकिन कुर्सी ना छोड़े।
नहीं छोड़ेंगे।
लेकिन ते, आरसीपी एक
लगता है कि एनडीए से अलग नहीं होंगे,
अरे भाई, अरे भाई
सेकंड एक सेकंड आरसीपी सिंह के
एनडीए से अलग नहीं होंगे।
वो कुर्सी के लिए वो व्यक्ति कुछ भी कर सकते हैं और हम लोगों ने देखा है ऐसा कोई सगा नहीं जिनको उन्होंने ठगा ना हो।
हेलो
आप तो गए थे मिलने, आप तो गए थे मिलने, आपने कहा विधानसभा से बाहर आके कि मैं आश्वस्त हूं कि जाति जनगणना बिहार में होगा।
आरसीपी सिंह आरसीपी सिंह एक सवाल एक सवाल आलोक एक एक सेकंड
अब हम लोग तो आश्वस्त होंगे ना मिलने के बाद, लेकिन
एक ललन सिंह पे कुछ
एक मुझे एक आरसीपी
अब मुख्यमंत्री के आश्वासन के बाद भी ऑल पार्टी मीट नहीं हो रही है। और अच्छा, ऑल पार्टी मीट का क्या मतलब रह जाता है जब विधानसभा से, विधान परिषद से दो दो बार सब पार्टियों ने जाति जनगणना को लेकर के प्रस्ताव केंद्र को भेजा, यानी सब तैयार है तभी ना बिहार विधानसभा से भेजा। तो उसमें तय क्या करना है? उसमें तो घोषणा करनी है और कार्रवाई करनी है।
एक सवाल जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने कहा है, सीधे सवाल का
ललन सिंह ने आपके बेरोजगारी यात्रा पर आप सवाल उठाए, आपके बेरोजगारी यात्रा पर
किनके?
नहीं, ललन सिंह ने एक सेकंड, ललन सिंह ने का सवाल ये था
ललन सिंह ने
हम्म
सर, उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव से मैंने कुछ सवाल पूछे थे, आज तक उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया कि पंद्रह साल का जो आरजेडी का शासनकाल था उसमें कितने लोगों को,
हम्म बिहार विधानसभा में ये लोग प्रोसीडिंग नहीं ना देखते हैं। आकलन कितना बार हम बोलेंगे, हम तो बिहार विधानसभा में थोड़ा इतिहास जानने और निकलवाएं। उन्नीस सौ नब्बे से लेके दो हज़ार पाँच जो हम लोगों की सरकार रही, उसके बाद से दो हज़ार अठारह तक का शिक्षा का, चिकित्सा का, क्राइम का, लॉ एंड ऑर्डर का बाकायदा हम लोगों ने जवाब दिया है, कंपेयर किया था। मेरे भाषण को देख लें, उसका जवाब तो मिला नहीं हमको। मेरा जब पहली बार जब हम अपोजिशन लीडर बने, जो मेरा पहला भाषण हुआ, जब इन्होंने जनादेश का अपमान किया था, मुख्यमंत्री जी कहेंगे बाद में देंगे आपका जवाब, आज तक जवाब नहीं मिला मेरे सवालों का। तो ये लोग ये लोग
रैली अभी नहीं हुई है,
एक सेकंड आलोक एक सवाल पूछ रहे भाई,
इन लोगों को कुछ लेना देना है नहीं।
तुम्हें तो बोले बेरोजगारी
एक नहीं नहीं।
और वैसे भी
रैली अभी हुई नहीं, वो बोल रहे हैं कि फ्लॉप हो जाएगी, कुछ है इन लोग का।
किसका
आप जो बोले थे बेरोजगारी रैली करेंगे गांधी मैदान में, तो बोले कुछ है ही
बेरोजगारी हटाओ रैली।
तेजस्वी यादव को रोजगार से क्या मतलब, बेरोजगारी से क्या मतलब?
नहीं। उनको रोजगार से क्या मतलब, उनको युवाओं से क्या मतलब।
आप देखे थे उनका रैली जो हुआ था लास्ट।
फिलहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे सिटी पोस्ट के साथ। धन्यवाद।